हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप बहुत ही अच्छे होंगे। और आज हम लोग बात करने वाले हैं OCM का, जो भी हमारा सिक्स्थ चैप्टर चल रहा था, that is forms of business organisation part 2। और इसमें हम लोग कुछ डिफरेंस के बारे में देखने वाले हैं। आज हम लोग डिफरेंस बात करने वाले हैं partnership एंड company के बारे में। इस लेक्चर में हम लोग partnership firm और company के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले जानते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट प्रोसेस में क्या डिफरेंस होता है। partnership firm की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो ईजी एंड वॉलेंटरी रजिस्ट्रेशन होता है, मतलब बहुत ही ईजी वे में आप उसे रजिस्टर करवा सकते हो अगर करवाना चाहते हो तो, because ये वॉलेंटरी प्रोसेस होती है, करवानी हो तो ठीक है। और partnership firm को सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं माना जाता, जबकि company को फॉर्म करने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए एक लेंदी और एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस चाहिए होता, को फॉलो करना पड़ता है। और दूसरा, यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन होता है और company उसके बाद, रजिस्ट्रेशन के बाद एक सेपरेट लीगल आइडेंटिटी बन जाती है, जबकि partnership firm में ऐसा कुछ नहीं होता। Number of members, partnership firm में मिनिमम 2 पर्सन्स हो सकते हैं, ठीक है, और मैक्सिमम जो है 50 पर्सन आप, अ, as a members of, uh, partnership firm रख सकते हो। ऐसा किस में कहा गया है? ऐसा कंपनीज एक्ट 2013 में कहा गया है, ठीक है। जबकि company की बात की जाए तो पब्लिक company में हमको पता है कि पब्लिक और प्राइवेट company दो टाइप्स होते हैं, तो पब्लिक company में मिनिमम 7 मेंबर्स होते हैं और मैक्सिमम अनलिमिटेड मेंबर्स, मतलब मिनिमम 7 मेंबर्स होना ज़रूरी है पब्लिक company में, जबकि मैक्सिमम आप चाहे जितना भी लगा लो, ठीक है। उसके बाद अगर प्राइवेट company की बात है तो प्राइवेट company में मिनिमम 2 मेंबर्स और मैक्सिमम जो है 200 मेंबर्स आप प्राइवेट company में रख सकते हो। तो ये एक सबसे बड़ा डिफरेंस है नंबर ऑफ मेंबर्स का कि प-, partnership firm में मिनिमम 2 और मैक्सिमम 50 होंगे, जबकि पब्लिक company में मिनिमम 7 और मैक्सिमम अनलिमिटेड होंगे, जब और साथ ही साथ प्राइवेट company में मिनिमम 2 और मैक्सिमम 200 होंगे। उसके बाद अगर कैपिटल की बात की जाए तो कैपिटल पर्टिकुलरली जो partnership firm है वो लेस कैपिटल एक्वायर कर सकता है, क्योंकि वो जो है अपने शेयर इश्यू बहुत रेयरली, रेयर इवेंट्स में करते हैं या तो बिल्कुल नहीं करते। जबकि कंप-, जो पब्लिक, अ, company या तो फिर प्राइवेट company होती है वो ज़्यादा कैपिटल लार्ज स्केल पर क्या कर सकती है, एक्वायर कर सकती है through the issue of share. आप लोगों ने सुना होगा कि रिलायंस के शेयर है मेरे पास, एच पी सी एल के शेयर है, ठीक है, अ, भारत, अ, हेवी इलेक्ट्रिकल्स भेल के शेयर्स है, ठीक है, आप लोगों ने सुना होगा। तो ये जो शेयर जो है वो company इश्यू करती है और उसके थ्रू उनके पास पैसा आता है, तो उस हिसाब से कंपनीज के पास ज़्यादा कैपिटल होती है, जबकि partnership firm के पास लिमिटेड कैपिटल होती है। उसके बाद आता है transfer of part of interest, मतलब कि जो partnership firm है वो उसके जो पार्टनर्स है वो एक दूसरे के बीच में जो उसका इंटरेस्ट होता है या तो फिर उनका जो पार्ट होता है उसे इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इजीली ट्रांसफ़र करने से पहले उन लोगों को क्या करना पड़ेगा, उनको हर एक पर पार्टनर्स की परमिशन लेनी पड़ेगी कि क्या मैं ये कर सकता हूँ या नहीं। और अगर वो लोग एग्री करते हैं दूसरे पार्टनर्स, तभी जाके वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जबकि कंपनी में ऐसा नहीं होता, मेंबर्स जो होते हैं कंपनी के वो इजीली और फ्रीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं उनके शेयर, ठीक है। नो डाउट वहाँ पे भी थोड़े रिस्ट्रिक्शंस होंगे, लेकिन प्राइवेट कंपनी में अगर बात की जाए तो रिस्ट्रिक्शंस ज़्यादा देखने को मिलते हैं, पब्लिक कंपनी में बहुत लिमिटेड रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, ठीक है। तो ये एक डिफरेंस है partnership firm और हमारे कंपनी के बीच में कि भाई जो ट्रांसफ़र ऑफ पार्ट या तो इंटरेस्ट होता है वो partnership firm में बहुत डिफिकल्ट होता है ट्रांसफ़र करवाने की प्रोसेस, जबकि पब्लिक कंपनी में और प्राइवेट कंपनी में कंपेरेटिवली ईजी होता है, ठीक है। यहाँ पे liability of a partner is unlimited, मतलब कि यहाँ पे जो partnership firm में जो भी आपके पार्टनर है उनकी जो लायबिलिटी होती है वो अनलिमिटेड होती है, ठीक है। मतलब कि अगर उनकी जो भी as a member of partnership firm जो भी उनकी लायबिलिटी बनती है वो उतनी तो वो एक्वायर कर ही सकते हैं सरकार या तो फिर जो भी फर्म होगी वो। साथ साथ अगर उतना अमाउंट इनफ नहीं होता तो वो उसके पर्सनल कैपेसिटी में जो उनके पर्सनल असेट्स होते हैं वो भी उनको देने पड़ते हैं, बेचने पड़ते हैं। आप लोगों ने शिवाजी द बॉस मूवी में देखा ही होगा कि partnership firm थी, अनलिमिटेड उनकी लायबिलिटी थी, तो उनको अपनी जो भी प्रोफेशनल कैपेसिटी में उसके पास जो असेट थे वो तो बेचने ही पड़े, साथ साथ उनको अपने पर्सनल असेट्स भी बेचने पड़े, कार, बंगला, इवन कार्ड्स जो उनके बैंक अकाउंट सील हो गए थे। आप लोगों ने देखा होगा कि रोलेक्स घड़ी तक उन लोगों ने नहीं छोड़ी थी, ठीक है, इनकम टैक्स वालों ने। तो ये होता है अनलिमिटेड लायबिलिटी। जबकि यहाँ पे जो कंपनी है, lab company limited by liability, उनके जो शेयर होते हैं वो उनके शेयर होल्डर्स होते हैं वो जो होते हैं वो एक लिमिटेड लायबिलिटी रखते हैं, मतलब कि जितने पास जितने शेयर उनके पास होंगे उतनी ही उनकी लायबिलिटी रहेगी। यहाँ पे मैनेजमेंट partnership firm का जो भी सारे पार्टनर्स होते हैं वो मिलके करते हैं, जबकि कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो एक बोर्ड इलेक्ट कर होता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इलेक्ट होते हैं, सिलेक्ट होते हैं, और वो लोग जो है कंपनी का मैनेजमेंट संभालते हैं, ठीक है। <clears throat> उसके बाद लाइफ की अगर बात की जाए कि partnership firm की लाइफ कितनी होती है, तो <clears throat> जो भी पार्टनर होगा वो अगर शायद डेथ हो जाती है या तो इंसॉल्वेंसी हो जाती है या तो फिर वो इनकेपेबल हो जाता है अपनी ड्यूटीज़ को निभाने में, तो ऐसे केसेस में partnership firm का क्या होता है, डिसोल्यूशन होता है और partnership firm एंड एंड कर जाती है। जबकि कंपनी जो होती है वो ऐसे सर्कमस्टेंसेस लाइक डेथ, इंसॉल्वेंसी या तो इंसैनिटी जो ऑफ मेंबर्स की होती है, ऐसे में कंपनी ख़त्म नहीं होती, कंपनी चलती रहती है। एक आध की डेथ हो जाती है तो उसके प्लेस पे कोई नया इंसान आता है, बट कंपनी ख़त्म नहीं होती। जबकि partnership firm में अगर किसी की डेथ होती है, कोई रिटायर होता है, तो ऐसे में कंपनी partnership firm जो है वो पूरी डिसॉल्व हो जाती है। उसके बाद maintain of maintenance of secrecy. Partnership firm में जो सेक्रेसी होती है बिजनेस की वो मेंटेन होती है। क्यों? क्योंकि लिमिटेड पार्टनर्स है, लिमिटेड बात रहेगी, ठीक है, बहुत सारे लोगों के बीच में बातें घूमेगी नहीं तो सेक्रेसी मेंटेन रहेगी। जबकि पब्लिक कंपनी या तो फिर प्राइवेट कंपनी जो होती है वो बड़े लेवल पे काम करती है, बहुत सारे पार्टनर्स होते हैं, तो सेक्रेसी मेंटेन करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी की बात की जाए तो partnership firm फ्लेक्सिबल है, मतलब वो थोड़े चेंजेस अपने हिसाब से कर सकती है और अगर सिचुएशन के हिसाब से जो भी डिमांड होती है टाइम की, उस हिसाब से वो फ्लेक्सिबिलिटी मूव कर सकती है। जबकि यहाँ पे कंपनी को फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन करना डिफ़िकल्ट है, क्योंकि उसका एक पर्टिकुलर लॉ होता है, उसका एक पर्टिकुलर पूरी प्रोसेस होती है, उसको फॉलो करना पड़ता है कंपनी को। हम लोगों ने पहले ही देखा कि उसका रजिस्ट्रेशन होता है, तो रजिस्ट्रेशन होता है तो, तो जो भी क्लोज होंगे सारे वो कंपनी को फॉलो करने पड़ेंगे, उनके बिना ये नहीं पॉसिबल हो सकता। विदाउट कैसे भी काम करना ये कंपनी के लिए पॉसिबल नहीं है। उसके बाद पर्सनल कॉन्टैक्ट्स, पार्टनर्स जो है वो अपने एम्प्लॉयज़ और कस्टमर्स के साथ पर्सनल कॉन्टैक्ट मेंटेन करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो partnership firm है वो हम लोगों ने देखा कि मोस्ट प्रोबेबली जो है वो छोटे बेसिस पे काम कर रहा है, और जहाँ पे भी छोटा बेसिस होगा वहाँ पे उनका कस्टमर बेस जो भी होगा उनके साथ आप कह सकते हो कि फैमिली रिलेशन टाइप के रिलेशन होंगे, ठीक है। जबकि कंपनी की अगर बात की जाए तो कंपनी में टोटली प्रोफेशनलिज्म देखने को मिलेगा, वहाँ पे कोई प्रोफेशनल कॉन्टैक्ट्स नहीं होंगे, वहाँ पे कोई भाई दोस्त यार बंधु नहीं होगा, वहाँ पे सारे लोग मेंबर ऑफ अ कंपनी होंगे और सारे लोग जो है बिल्कुल प्रोफेशनली काम करेंगे। उसके बाद वाइंडिंग अप, मतलब कि कंपनी को बंद करना या तो फर्म को बंद करना। तो अगर बात की जाए कि end of partnership can be as per contract और the circumstances determined by law और एट will of partner, मतलब कि अगर partnership firm को ख़त्म करना है तो जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट होंगे, कॉन्ट्रैक्ट में जो भी चीज़ें लिखी होगी कि भाई हमारी partnership firm ऐसे चलेगी, उस हिसाब से आप उसे ख़त्म करोगे, ख़त्म करने की प्रोसेस फॉलो करोगे, या तो फिर पार्टनर्स जैसे ही लॉ को कंसल्ट करते हैं कि भाई ये लॉ में क्या लिखा गया है partnership firm के लिए, उस चीज़ को हम लोग फॉलो करेंगे, वो दो में से कोई भी एक ऑप्शन को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। जबकि वो कंपनी जो होती है उस कंपनी को खत बंद करने के लिए पूरी एक लीगल प्रोसेस होती है, उसे फॉलो करनी पड़ती है। जैसे हम लोगों ने उसके रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रोसेस देखी थी कि भाई आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, फिर आप लोगों ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो भी होते थे सारे, फिर उसमें वेरियस क्लॉज हम लोगों ने देखे थे, ठीक है। सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के लिए क्या प्रोसेस होती थी पूरी, ये अगर रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस इतनी लीगल वे से जा रही है तो उसको डिसोल्यूशन की प्रोसेस भी एकदम लीगल वे में जाएगी, ठीक है। तो गाइज ये था डिफरेंस हमारा partnership firm और कंपनी के बीच में। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। आप एक बार खुद से रिपीट कीजिए, समझ ना आए तो मुझे आप मैसेज कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हो कि सर ये पॉइंट समझ में नहीं आया, समझाइए वापस, ठीक है। और अपने हिसाब से नोट मेंटेन करें ताकि फ्यूचर में जब भी कभी एग्ज़ाम हो तो आपको इससे बेनिफिट हो सक होता है। और गाइज I request you कि जो ये वीडियो है उसको एक बार लाइक मार दीजिएगा और अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में एक नया टॉपिक जो कि हमारा difference between public company and private company है उसके साथ, और ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद।